Jyotish Aur Jeevan में आपका स्वागत है। पिछले दो वीडियो में हमने कुण्डली मिलान के संदर्भ में कुंडली के मांगलिक दोष के बारे में चर्चा की। आज के इस वीडियो में हम उसी चर्चा को मिलान के संदर्भ में थोड़ा आगे बढ़ाते हैं। कुण्डली मिलान में मांगलिक दोष के बाद जो सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाली और जाने जाने वाली बात होती है वो होती है गुण मिलान की। गुण कितने मिल रहे हैं। इस मामले में सबसे ज़्यादा जो प्रचलित जो सिद्धांत है वो है अष्टकूट गुण मिलान का। अष्टकूट गुण मिलान में आठ तथ्यों को देखते हैं और उनके शुभाशुभ के आधार पर अंक जो प्राप्त होते हैं उस पर निर्णय किया जाता है कि एक मिलान शुभ है या नहीं। तो उसमें प्रथम बिंदु है वर्ण। जैसे समाज में चार वर्ण होते हैं, ऐसे नक्षत्रों में भी चार वर्ण ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र माने गए हैं। उसी आधार पर शुभाशुभ देख करके यदि शुभ स्थिति बनती हो वर्ण की तो उसको पूर्ण अंक एक प्राप्त होता है। दूसरा दूसरा बिंदु होता है वश्य, जिससे पति पत्नी के विवाहित जोड़े के सामंजस्य का विचार किया जाता है। यदि वो शुभ हो तो उसमें पूर्णांक प्राप्त होते हैं दो। तीसरा तीसरा तथ्य होता है तारा। तीसरा विचारणीय बिंदु तारा। तारा में वर और वधु के जो जन्म नक्षत्र हैं उनके गणना के आधार पर शुभाशुभ का विचार किया जाता है और वो यदि शुभ हो तो पूर्णांक होते हैं उसके तीन। तारा के बाद योनि नाम से ही सिद्ध है। इससे योनि से उनके विवाहित जीवन में शारीरिक सुख की संतोष असंतोष की स्थिति पता चलती है। वो यदि शुभ हो तो पूर्णांक योनि में आते हैं चार। और उसके बाद ग्रह मैत्री, दोनों की राशियों के जो ग्रह स्वामी हैं उनमें आपस में शत्रुता या मित्रता है या नहीं। यदि मित्रता हो तो उनके पूर्णांक होते हैं पाँच। उसके बाद फिर गण, देवगण, मनुष्यगण और राक्षसगण, तीन गण। इनकी शुभता मेल के आधार पर गण में पूर्ण अंक होते हैं छः। उसके बाद फिर आता है भकूट। दोनों की राशियां यदि आपस में दूसरे बार में हो, छठे आठवें हो, नवम पंचम हो या अशुभ स्थिति में चौथे दसवें पड़ती हो तो भकूट दोष होता है। और यह दोष नहीं होने पर शुभ स्थिति यदि बैठती दोनों की भकूट में तो फिर पूर्णांक होते हैं सात। अंतिम जो है नाड़ी। नाड़ी में तीन नाड़ियाँ, आदि, मध्य और अंत। अगर अलग अलग नाड़ियाँ हो दोनों तो पूर्णांक प्राप्त होते हैं आठ, और यदि अलग अलग ना होकर के एक ही नाड़ी यदि हो दोनों की तो नाड़ी_दोष बनता है और उसमें अंक जीरो हो जाता है। बहुत से विद्वान, कुछ विद्वानों की राय होती है उनमें वर्ण विशेष के लिए, क्षत्रिय के लिए, वैश्य के लिए, शूद्र के लिए नाड़ी, भकूट, वर्ण अलग अलग दोषों को प्रधानता दी गई है और ब्राह्मणों के लिए नाड़ी_दोष को सर्वथा वर्जित माना गया। ब्राह्मणों में नाड़ी_दोष ग्राह्य नहीं है। वहीं दूसरी तरफ कुछ विद्वान ऐसा कहते हैं, चाहे ऊपर के सातों बिंदु वो बिल्कुल शुद्ध मिलते हों, उनकी शुभ स्थिति हो, लेकिन यदि नाड़ी_दोष आता है तो विवाह नहीं करना चाहिए। अब हम प्रश्न एक हमारे मस्तिष्क में पैदा होना चाहिए, नाड़ी_दोष केवल ब्राह्मणों में ही त्याज्य क्यों है? क्या कारण है? हो सकता है जब का यह विषय हो उस समय में यह नाड़ी_दोष केवल ब्राह्मणों के ऊपर लागू होता हो। हो सकता है आज परिस्थिति ऐसी हो कि आज सब पर ही नाड़ी_दोष टालना चाहिए। क्या कारण? तो कुछ विद्वान नाड़ी के मामले में सूर्य, चंद्र और सुषुम्ना जो राहु नाड़ी, इनको नाड़ी मानते हैं। कुछ विद्वानों की राय में नाड़ी से तात्पर्य जिससे रोग निदान किया जाता है, नसें, और उन नसों का संबंध किससे? सीधा सा रक्त से। ये बात ज़्यादा वैज्ञानिक लगती है, ये विचार ज़्यादा तर्कसंगत लगता है। यह नाड़ी_दोष एक ही नाड़ी होना यह सिद्ध करता है कि कहीं न कहीं रक्त की निकटता है और रक्त की निकटता में विवाह नहीं होना चाहिए। इसीलिए हिंदुओं में रिश्तों में जब करने की बात तो गोत्र भी यदि एक हो जाए तो मान के चलते हैं कि भाई बहन हैं और रिश्ता नहीं किया जाता। बहुत से समाज ऐसे हैं जिनमें रक्त की निकटता में भी विवाह होते हैं और परिणाम सामने हम नज़र उठा के देखें थोड़ा समझ में आ जाएगा कि रक्त निकट संबंध होने में विवाह होने पर संतानों की क्या स्थिति, और जो रक्त टालते हैं संबंध दूर के संबंध में किया जाता है तो उनकी विवेक की क्या स्थिति। एक समय था जब ब्राह्मणों का कर्म ही ज्ञानार्जन माना जाता था, ज्ञान अर्जित करना और दूसरों को ज्ञान देना, दूसरों को मार्गदर्शन देना। राजा महाराजा भी आचार्य से परामर्श के बिना कोई महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेते थे। तो जब ब्राह्मण के कुल में एक विवेक से शून्य पैदा हो जाए तो वो अपना जीवन यापन कैसे करेगा? क्या जो खुद नहीं जानता क्या दूसरों को मार्ग बताएगा? इसलिए एक समय जब प्राचीन की बात जब का यह विषय है तो ब्राह्मणों में नाड़ी_दोष सर्वथा त्याज्य कहा गया। आज परिस्थितियां बदल चुकी हैं।
आज हर व्यक्ति चाहता है, किसी भी वर्ण का हो, वो ये चाहता है कि उसकी संतान ब्रिलियंट हो, विवेकवान हो, तभी तो प्रगति कर पाएगी। इसलिए आज की तारीख में नाड़ी_दोष सभी वर्णों के लिए त्याज्य कर देना चाहिए। जहाँ तक मेरा प्रश्न है, मैं चाहे वो वैश्य वर्ण हो, चाहे वो क्षत्रिय हो या कोई भी वर्ण हो, नाड़ी_दोष को मैं टालने की कोशिश करता हूँ। मैं मेरी तरफ से उसको वर्जित ही कहता हूँ। अब बात आती है अष्टकूट गुण, गुण मिलान में गुणों के अंकों की। यदि जन्म कुंडली जन्म के आधार पर है और उसमें नक्षत्रों के आधार पर गुण मिलान किया और ग्रह मैत्री में कहीं बाधा है किसी भी तरह से, वर्ण में, वश में कहीं भी, और उसका समाधान फिर ग्रह मैत्री में अगर शत्रुता है लेकिन वो दोनों नवांश में बली हो जाएं, या फिर सप्तमेश अष्टमेश की स्थिति शुभ हो जाए, या फिर शुभ शुभ दोनों राशियों का स्वामी एक हो जाए, षडष्टक की पोजीशन बनती हो, किसी भी तरह से भकूट दोष की पोजीशन बनती हो और उन दोनों ग्रहों के स्वामी यदि आपस में मित्र हों, शुभ स्थिति बनी हो, तो उसका परिहार हो जाता है। लेकिन वो स्थिति तब की है जब जन्म कुंडली से वो हम नक्षत्र मिलान की परिस्थिति देख रहे हों। लेकिन कई बार क्या होता है, जन्म कुंडली के आधार पर नाम रखा हुआ है नहीं, जन्म कुंडली है नहीं, और केवल केवल और केवल नाम के आधार पर जब मिलान की स्थिति बनती है तो मेरा ऐसा मानना है कि वो मिलान सही भी हो सकता है और गलत भी। वो कैसे, हम एक तरह से चर्चा करके देखते हैं। मेरा ऐसा अनुभव है, कई बार मैंने देखा और आपने भी देखा होगा। पंकज नाम का एक लड़का है और सावित्री नाम की एक लड़की, उनके विवाह की बात चली, उनके परिवार वाले मिलान कराने के लिए पहुँचे। पंकज से पंडित जी ने देखा तो वो देखते हैं उत्तरा फाल्गुनी का दूसरा चरण का पंकज से नाम जब नक्षत्र निकाला तो आता उत्तरा फाल्गुनी का दूसरा चरण। अब सावित्री, सावित्री से देखा उन्होंने तो शतभिषा का दूसरा चरण आता है। अब उत्तरा फाल्गुनी के दूसरे चरण और शतभिषा के दूसरे चरण का यदि हम अष्टकूट गुण मिलान निकालेंगे तो कुल साढ़े ग्यारह गुण मिलेंगे और उसमें गण दोष, नाड़ी_दोष, भकूट दोष, तीनों दोष भी आएंगे। इस परिस्थिति में विवाह की अनुमति नहीं देता मिलान ये, लेकिन परिवार वाले तो तय करके बैठे हैं, सारी बातें ठीक हैं, हमें तो ये करना है। अब कन्या के माता पिता एक बात बोलते हैं, ऐसा ऐसा जब ये बच्ची हुई थी, जब हुई थी ये, तो क्या हमने इसका नाम घर में कला रखा था? सावित्री तो जब स्कूल में भर्ती कराया तब कर दिया, घर में तो इसको आज भी कला के नाम से ही बुलाते हैं।
अब क्या हुआ, सावित्री से नाम कला हो गया, तो क्या उसका जीवन, उसका भाग्य, उसकी मानसिकता सब कुछ बदल जाएगा? मैं सोचता हूँ नहीं बदलेगा। लेकिन फर्क क्या पड़ा उसमें? पंकज और कला या कामिनी या कांता, कुछ भी नाम हम किसी भी तरह से बदल दिया और फिर अगर गुण_मिलान किया तो मृगशिर नक्षत्र का तीसरा चरण हो जाता है और गुण_मिलान साढ़े तीस हो जाते हैं, गुण_मिलान निर्दोष हो जाता है। अब यहाँ सोचने वाली बात है, ये मिलान केवल नाम बदलने भर से साढ़े ग्यारह से साढ़े तीस हो गए, जबकि उसका जन्म नक्षत्र मूल से वास्तविकता से संबंध नहीं है। इसलिए मेरी निजी धारणा ये है, इस टाइप के मिलान को करना न करना बराबर है। इससे तो अच्छा ये है कि व्यावहारिक रूप से देखा जाए कि परिवार, लड़का लड़की क्या स्थिति है, और फिर विवाह करना है या न करना है यह निर्णय लिया जाए, क्योंकि ये, ये बराबर भरोसे के काबिल ये नहीं है। हाँ, जन्मस्थ, जन्म कुंडली, जन्म नक्षत्र की यदि बात होती तो हम उस बात को उस आधार पर सही गलत बोल सकते थे, ये तो निराधार बात है। तो ऐसी स्थिति में कई बार ये देखने में आया, केवल नाम मिलान के चक्कर में, केवल नाम से मिलाने के उसमें कई बार बहुत अच्छे संबंध होते होते रह जाते हैं और कई ऐसे संबंध हो जाते हैं जो नहीं होने चाहिए। बाद में समस्या आती है तो फिर कहते ये हैं कि मिलाया था साहब, पंडित जी ने कहा था बहुत अच्छे मिलान हो रहे हैं, पच्चीस गुण मिल रहे हैं, और वो नाम के आधार पर था। Jyotish के या ज्योतिषी के माथे रखने से काम नहीं चलेगा और यही ऐसी स्थिति बनती है। तो मेरी इसमें निजी राय यह है कि जन्म कुंडली यदि है तो मिलान, ashtkoot_milan पर विचार किया जाए, और यदि नहीं है तो इस तरह से केवल मन समझाने के लिए कि कितने गुण मिल रहे हैं कितने नहीं, ऐसा करना उचित नहीं है। जन्म कुंडली मिलान के संदर्भ में, मेलापक के संबंध में ये बहुत विशद और बहुत गहरा विषय है। एक ज्योतिषी इसके जब मिलान देखते हैं, इसके अतिरिक्त बहुत सारी बातें देखता है। वो, वो अलग बात है कि उसका अनुभव होता है उनका, और वो नज़र पड़ते ही उनके वो बात समझ में आ जाती है, वो अलग चीज़ है। तो उनके समय कम लगने की वजह से उसकी महत्ता को नकार नहीं सकते। यदि हमारे पास जन्म कुंडली है तो हम मिलान और उसको प्राथमिकता दें, और यदि नहीं है और यह हमें कंफर्म मालूम है कि नाम वैसे ही रखे गए हैं, जन्म के आधार पर नहीं है, फिर दूसरी बातें व्यावहारिक प्रैक्टिकल देख करके विवाह का संबंध का निर्णय करना चाहिए।
अन्यथा केवल इस भरोसे निर्णय नहीं करना चाहिए। मेरे ये नई नए विचार, निजी विचार हैं। इसे आप सबको थोड़ा समझ करके पहले दो वीडियो में भ्रम की जो स्थिति मांगलिक के बारे में उसको स्पष्ट करने की कोशिश की, और इस वीडियो में हमने ये अष्टकूट गुण मिलान के मामले में जिस तरह की धारणाएं प्रचलित हैं, मैंने अपने हिसाब से उसे स्पष्ट करने की कोशिश की। मैं विश्वास करता हूँ आपके बहुत कुछ बात समझ में आई होगी। अब हम चलते हैं आज के स्वर्णिम सूत्र की ओर। क्या हमने इस जीवन को प्राप्त करने के लिए अपनी ओर से कोई प्रयास किया था? नहीं। जहाँ तक मैं समझता हूँ हर व्यक्ति का जवाब होगा कि नहीं, कोई प्रयास नहीं किया, स्वतः अचानक हमारे जन्म की घटना घटी है। तो जैसे जन्म की घटना घटी है, एक दिन वैसे ही अचानक मृत्यु की घटना भी घटेगी। अब इन दोनों के बीच का जो जीवन है उसमें अधिकांश मनुष्य अपने हिसाब से एक कर्तापन का भाव लिए हुए जीवन को अपने हिसाब से व्यवस्थित मैनेज करने की कोशिश करते रहते हैं, और कई बार इसकी वजह से वो जीवन को बहुत ज़्यादा बोझिल बना लेते हैं, उसकी सहजता ही नष्ट हो जाती। कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं जो जीवन में जो कुछ चलता है उसको सहजता से स्वीकार करते हुए जो कुछ उनका कर्म है जो उनसे बन सकता सहज भाव से कर्तापन का बोझ ना लेते हुए, किसी तरह का अहंकार अपने ऊपर ना लेते हुए कर्म को करते रहते। यदि आप इस तरह से जीवन जी रहे हैं, जो कुछ आपका करना है वो आप कर रहे हैं, कर्तापन का कोई अहंकार नहीं, और किसी तरह से आप ज़बरदस्ती उसको अपने हिसाब से चलाने का प्रयास आप ना कर रहे हैं, जो कुछ जीवन में घट रहा है उसे सहजता से स्वीकार यदि आप कर रहे हैं तो आपका जीवन बहुत स्वाभाविक जीवन है, बहुत सरल जीवन है, और मैं आपको नमन करता हूँ। लेकिन यदि इसके विपरीत पोजीशन अगर है, आप अपने हिसाब से व्यवस्थित मेंटेन करने की कोशिश कर रहे हैं, अपने हिसाब से जीवन को चलाने की कोशिश कर रहे हैं, जो प्रकृति के जो इशारे हैं उनको हम इग्नोर करने की कोशिश कर रहे हैं, विपरीत चल रहे हैं, खुद अहंकार इस बात में मैं चाहूँ जो कर सकता हूँ, जो चाहूँ व्यवस्था कर दूंगा और करने का प्रयास, ये सब, तो फिर जीवन बहुत बोझिल हो जाता है। यदि आप ऐसा कर रहे हैं तो मेरा निवेदन है आपसे, जीवन की सहजता को स्वीकार कीजिए। जो कुछ जीवन में घट रहा उसको सहजता से, सरलता से स्वीकार कीजिए, और जो कुछ कर सकते हैं उसे भी सहजता सरलता से कीजिए।
इस अहंकार से मुक्त हो जाइए कि मैं सब कुछ कर सकता हूँ या मैं अपने हिसाब से व्यवस्थित कर सकता हूँ। कर्तापन के भाव से जैसे ही आप मुक्त होंगे, इस कर्तापन के अहंकार से जैसे ही आप मुक्त होंगे, आपका जीवन बहुत ही सहज और सरल हो जाएगा। और जो आनंद की स्थिति आप महसूस करेंगे, फिर उसके लिए आपने अभी कल्पना भी नहीं की है। परिवर्तन करके देखिए और अपने आनंद इस जीवन को उसी तरह आनंदित दीजिए, जीने का प्रयास कीजिए। एक ही शर्त उसके लिए, और वो है सेवक केवल अपने आप को कर्तापन के भाव से, अहंकार से मुक्त करना, और जो कुछ जीवन में घट रहा है, जो कुछ जीवन में हो रहा है, उसे सहजता से, सरलता से स्वीकार करना। मैं चाहता हूँ कि आप इस सहजता को स्वीकार करें और आपका जीवन आनंदमय हो। इसी स्वर्णिम सूत्र के साथ मैं आपको आज नमन करता हूँ, प्रणाम करता हूँ। नमस्कार।